Hello friends, welcome to Kids Study Corner. आज एक और मैथ की वर्कशीट मैं आपके साथ में शेयर करने के लिए आई हूँ, जिसे हम यूज़ करेंगे क्लास फोर्थ के बच्चों के लिए। अगर आपके बच्चे के स्कूल के अंदर बहुत ज़्यादा सिलेबस कराया जाता है तो ये क्लास थ्री में भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं, बट मोस्टली ये जो यूज़ होगी वर्कशीट ये क्लास फोर के लिए है। सो सिंपली हमारा फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा round off each number to the nearest thousand for ten thousand. Okay, ten thousand के नियरेस्ट हमारा जो भी नंबर होगा उसको हमें राउंड ऑफ करना है। इस तरीके से ये जो नंबर्स हैं आप देख सकते हैं, बच्चों को लिख करके काफ़ी सारे नंबर्स दिए हुए हैं। सिंपली हमें क्या करना है, टेन थाउजेंड के नियरेस्ट जो नंबर है हमारा उसको हमें राउंड ऑफ करना है। सिंपली नेक्स्ट क्वेश्चन जो बच्चों को आप प्रैक्टिस करने के लिए दे सकते हैं वर्कशीट का, वो है round off seventy seven thousand four hundred thirty seven to the nearest ten thousand. ये नंबर्स लिखा हुआ है यहाँ पे, जो है हमें इसको हमें क्या करना है, टेन थाउजेंड के नियरेस्ट राउंड ऑफ करना है। थर्ड क्वेश्चन है हमारा जिसको कि हम देखेंगे। थर्ड क्वेश्चन है use the digits given below to make the largest possible number without repeating of digits. ये जो डिजिट्स दिए हुए हैं ना, इनको रिपीट किए बिना आपको क्या करना है, लार्जेस्ट पॉसिबल नंबर को बनाना है। Then round it off to the nearest ten thousand. उसके बाद में उसको राउंड ऑफ करना है किसके नियरेस्ट, टेन थाउजेंड के। सिंपली ये चीज़ याद रखिएगा। ये जो नंबर्स हैं आपको काफ़ी सारे नंबर्स दिए हुए हैं, इससे आप बच्चों को प्रैक्टिस करवा सकते हैं। बहुत ज़्यादा हेल्प होती है बच्चों को इससे। जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस कराओगे उतना ही ज़्यादा बच्चे इंप्रूव करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, a number when rounded off to the nearest ten thousand has rounded off value of thirty thousand. What could be the five possible way of digit at the thousand and ten thousand place? Clue दिया हुआ है यहाँ पे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है या वो थर्टी फोर थाउजेंड है। आपको ये जो है इसको राउंड ऑफ करके निकालना है। ये जो क्वेश्चन है ना, आप बच्चों को सॉल्व करवाओगे तभी बहुत इजीली वो कर पाएंगे। राउंड ऑफ वाली जो भी क्वेश्चंस होते हैं वो क्लास फोर में बहुत ही डिटेल में एक्सप्लेन कर दिए जाते हैं। अभी फाइनल एग्जाम्स आने वाले हैं, आपको पता ही है, और ये जो वर्कशीट है बच्चों को बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी।